हेलो एवरीवन, आज हम देखने वाले हैं डिफरेंस भी हो सकते हैं और सिमिलरिटी किसमें, present participle और perfect participle, इन दोनों में क्या अंतर है। जो भी कंफ्यूजन है इनके अंतर को लेकर है, इनके बीच में क्या फ़र्क है उसको लेकर है, तो वो देखने वाले हैं। देखें यहाँ पर इस टेबल के थ्रू, जैसे present participle है इसका काम क्या है, एडजेक्टिव का, और perfect participle है इसका भी काम क्या है, एडजेक्टिव का, दोनों ही का, ठीक है, एडजेक्टिव का काम है। तो participle का काम ही एडजेक्टिव का होता है, चाहे प्रेजेंट हो, पास्ट हो या परफेक्ट हो, तीन ही participle है, तीनों का काम एडजेक्टिव का है, विशेषण का है, या फिर जो भी नाउन होगा उसके बारे में कुछ इन्फॉर्मेशन देना हो, वो चाहे एक लाइन में हो, एक वर्ड में हो, तो वो भी काम है participle का। चलिए यहाँ तो पहला इनका काम समझ में आ गया। दो सिंपल सेंटेंसेस को जोड़कर एक बना देना, ये जैसे पार्टिसिपल्स होते हैं उनका काम होता है, सेम इसमें भी यही है कि दो सिंपल सेंटेंसेस को, सिंपल सेंटेंसेस होंगे उनको जोड़कर एक बना देना। क्लियर है? चलिए आगे देखते हैं। ये जो present participle है ना, इसमें वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में आईएनजी लगकर आता है, gerund में भी आता है। कंफ्यूजन रहता है कि gerund में भी तो आईएनजी आता है, लेकिन इस present participle या तीनों ही participle का काम एडजेक्टिव का होता है, लेकिन gerund का काम होता है नाउन का, gerund का काम होता है नाउन का। चलिए अब यहाँ पर देखें, perfect participle में हैविंग प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म लगकर आता है। फिर कंफ्यूजन उठता है कि परफेक्ट gerund में भी हैविंग के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म लगकर आती है, लेकिन ये इसका जो काम होता है, जैसे अभी ऑलरेडी डिस्कस कर दिया है कि नाउन का होता है। तो सिमिलर सा फॉर्मूला लग रहा है कि हैविंग के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म जो परफेक्ट gerund है उसमें भी लगाते हैं और perfect participle है उसमें भी लगाते हैं, लेकिन दोनों का काम है ना उसमें अंतर है, उसमें फ़र्क है, इसलिए कंफ्यूज ना हो। चलिए अब यहाँ पर भी दो एक्शन है, यहाँ पर भी दो एक्शन है, उन्हीं में तो कंफ्यूजन रहता है कि दो एक्शन, इसमें भी दो एक्शन है, ठीक है, present participle में भी और पास्ट perfect participle, पास्ट नहीं perfect participle में भी दो एक्शन है। चलिए ठीक है, आगे देखते हैं। अब यहाँ पर डिफरेंस ये है, क्या है, दोनों एक्शन के बीच में कम टाइम लगता है, ना के बराबर, इसको रिमूव कर दे, ना के बराबर टाइम लगे तो वो तो है present participle, दो एक्शन है ठीक है, लेकिन ये एक्शन और ये एक्शन तुरंत ही हो जाए, मतलब पहले के बाद जो दूसरा एक्शन है वो तुरंत ही हो जाए, समय जो है ना के बराबर लगे, लेकिन सफिशिएंट टाइम लगता है, मतलब कि ये इसमें भी दो एक्शन है ना perfect participle में, ये वाला जो पहला वाला एक्शन है ना अच्छी तरीके से ख़त्म हो जाए, तुरंत ही नहीं दूसरा एक्शन, थोड़ा सफिशिएंट टाइम, थोड़ा इन दूसरे एक्शन में थोड़ा टाइम लग जाता है, तो वहाँ पर जहाँ ना के बराबर टाइम लगे तुरंत ही हो जाए तो वो present participle.
जहाँ पर सफिशिएंट पर्याप्त समय लग जाता है दोनों एक्शन के बीच में, तो वो perfect participle. चलिए, तो यहाँ तक आपको समझ में आ गया कि present participle और perfect participle में डिफरेंस जो है, अंतर यही है। कुछ सिमिलरिटीज़ है कि दोनों जैसे एडजेक्टिव का काम कर रहे हैं, वो भी हमने कंपेयर करके यहाँ पर देख लिया। अब चलिए एग्जाम्पल की तरफ आ जाएं। जैसे कि अलमारी खोल कर मैंने कोट निकाला, जैसे अलमारी खोली तो तुरंत ही कोट निकल जाता है, दोनों एक्शन के बीच में टाइम गैप जो है ना के बराबर है, तुरंत ही दूसरा एक्शन हो जाता है। तो opening the wardrobe I took out the coat, तो यहाँ पर ओपनिंग क्या है, ये present participle है, मतलब दोनों एक्शन है ना, वार्डरोब तक एक एक्शन हो गया, फिर आई से लेके कोट तक I took out the coat, ये दूसरा एक्शन है। दोनों एक्शन के बीच में कोई टाइम गैप नहीं है, तुरंत ही जो है दूसरा एक्शन हो गया। अब यहाँ पर आ जाए perfect participle में, बाज़ार जाकर मैंने कमीज़ खरीदी। पहले तो हम बाज़ार गए, ठीक है, हैविंग गॉन टू मार्केट, पहले तो मैं बाज़ार गया या मैं बाज़ार गई, तो यहाँ पर बाज़ार में गए तो तुरंत ही जाके ही तो हमने कोई शर्ट नहीं खरीद ली ना, टाइम लगता है, पर्याप्त समय लगा, तो ये है perfect participle. Having gone to market I bought a shirt, तो इन दोनों जो ये दोनों एक्शन है ना, इनके बीच में पर्याप्त समय लगता है, काफ़ी समय लग जाता है, ठीक है। लेकिन present participle में दोनों एक्शन के बीच में ना के बराबर समय लगता है। एग्जाम्पल और देखें, शेर को देखकर बच्चे भाग गए, तो शेर को देखते ही तुरंत भाग गए ना, दूसरा एक्शन तुरंत हो गया, ऐसा तो नहीं देखा उसको वो पास में आया, नहीं ना, तो ये है present participle. Seeing the lion children ran away, तो यहाँ पर सीइंग present participle. घर जाकर मैंने चाय बनाई, पहले तो घर गए तो चाय बनने में भी तो टाइम लगा ना, घर जाने में भी टाइम लगा, तो बीच में ठीक है चाय बनने का हमें कुछ नहीं है, लेकिन ये घर जाकर, घर जाते ही एकदम से सपोज़ आप ऑफिस से आ रहे हैं या फिर स्कूल से आ रहे हैं तो थोड़ा टाइम लगता है, घर जाके स्कूल से आ रहे हैं या ऑफिस से आ रहे हैं तो ड्रेस वगैरह चेंज करेंगे तो पर्याप्त समय लगेगा, तो ये है perfect participle. Having gone to house I made tea, तो हैविंग गॉन ये क्या है, ये perfect participle है। चलिए, कोट पहनकर वह बाहर चला गया, बाहर जाना है तो कोट भी इसीलिए पहना है, तो कोट पहना और फिर बाहर गए, तुरंत ही दूसरा एक्शन हो जाता है ना एक के बाद। अंग्रेज़ी सीखकर मैं अमेरिका गया, तो ऐसा तो नहीं है कि अंग्रेज़ी सीख ली और तुरंत ही मैं अमेरिका चला गया या अमेरिका चली गई, नहीं ना, तो ये है perfect participle. तो बस यही फ़र्क है इन दोनों में। अब यहाँ पर एक चीज़ और है कि present participle है ना, perfect participle का यूज़ तो यहाँ पर देख लिया, कंप्लीट हो जाता है। अगर perfect participle आपको अलग से नहीं सीखा है तो ये यहाँ तक सीख लिया तो आपको आ गया, लेकिन present participle में ये जो वर्ब में आईएनजी लगकर आते हैं तो अलग अलग तरीके से सेंटेंसेस बनते हैं, उसमें एक तरीका ये है, ठीक है। और भी है present participle में सेंटेंसेस बनाने का तरीका, रूल्स। चलिए पहले इसको देख लेते हैं। Wearing the coat he went out, ठीक है, पहनकर बाहर गया ही है तो गया, ठीक है। तो ये वियरिंग क्या है, present participle. Having learn having learned English I went to America, तो यहाँ पर हैविंग लर्नड ये क्या है, ये perfect participle. तो ठीक है, इन दोनों कामों के बीच में जो है कोई ज़्यादा टाइम नहीं लगा, मतलब दोनों के बीच में टाइम गैप नहीं है, ना के बराबर समय लगा और इसमें टाइम गैप है, बस यही डिफरेंस है दोनों के अंदर। Perfect participle जो है ना वो तो इतना ही है कि हैविंग के साथ वी थ्री का यूज़ कर दिया, लेकिन जो present participle है इसके और भी सेंटेंसेस बनते हैं जिसमें एक तरीका अभी आपने सीख लिया है, तो उसको तो जब भी डिटेल वीडियो होगा उसमें जानेंगे। तो यहाँ पर था मेरा उद्देश्य इन दोनों के बीच में क्या डिफरेंस है और उस बात को लेकर डिफरेंस यहाँ पर बताया जिसमें कन्फ्यूज़न रहता है उस पॉइंट को लेकर, तो कन्फ्यूज़न इन्हीं में रहता है और इन्हीं में मैंने आपको बताया। तो कोशिश की है समझाने की, उम्मीद है आपको समझ में आया होगा। छोटा सा टॉपिक था। चलिए तो आज के वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।